नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। देश के दिल मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव के केंद्र में आधी आबादी को लुभाने में दोनों ही प्रमुख दल जुटे हुए हैं। एक तरफ बीजेपी की ओर से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान लाडली लक्ष्मी योजना के बूते अपनी मामा वाली छवि चमका रहे हैं, तो Congress की महिला केंद्रित योजनाओं का ऐलान कर आधी आबादी को अपने पाले में ला सत्ता सुख प्राप्त करने की कोशिश में है। इसी कड़ी में Congress पार्टी ने एक और पत्ता खेला है। बता दें, Congress पार्टी ने महिलाओं को हर महीने पंद्रह सौ रुपए देने वाली नारी सम्मान योजना और पाँच सौ रुपए में गैस सिलेंडर देने के वादे के बाद अब सात नए वचन भी दिए हैं। जी हां, बता दें, पार्टी के मुख्यमंत्री पद के दावेदार Kamal Nath ने खुद ट्वीट कर ये वचन साझा किए हैं। इन वचनों के मुताबिक अगर आगामी चुनावों के बाद सूबे की सत्ता में Congress पार्टी आती है तो वो लड़कियों की शादी के लिए एक और योजना शुरू करेगी, जिसके तहत उन्हें एक लाख एक हजार रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी। Kamal Nath ने ट्वीट कर बताया है कि उनकी सरकार बनने पर मध्य प्रदेश के महानगरों में महिलाओं की बस यात्रा फ्री होगी। महिलाओं को स्टार्टअप के लिए पच्चीस हजार रुपए तक का कर्ज तीन प्रतिशत की ब्याज दर के साथ उपलब्ध कराया जाएगा। Congress के इस वचन पत्र में बताया गया है कि जिन ग्रामीण महिलाओं के पास घर नहीं है, उन्हें रहने और जीवन यापन के लिए पाँच हजार वर्ग फुट जमीन दी जाएगी। साथ ही Congress पार्टी मेरी बिटिया रानी योजना की भी शुरुआत करेगी, जिसके तहत लड़कियों को दो लाख इक्यावन हजार रुपए उनके जन्म से लेकर शादी तक दिए जाएंगे।